Hello everyone, welcome to Perfection IAS। और 70th BPSC के लिए 100 डेज 100 Article वाले सीरीज़ में आज हम ट्वेंटी फर्स्ट डे जुड़ रहे हैं और आज right to freedom of religion का आखिरी Article 27 उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, तो 28 को डिस्कस करेंगे, जो बात करता है freedom as to attendance at religious instruction. और ये डिस्कशन जो है वो किसके अराउंड है कि जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, चूँकि हम सेकुलर कंट्री हैं, तो क्या वहाँ पर धार्मिक इंस्ट्रक्शन या वर्शिप अलाउ होना चाहिए कि नहीं, तो उससे जो आज़ादी दी गई है उसके बारे में Article 28 डिस्कस करता है। इसमें अगर आप देखेंगे तो ये जो तीन क्लॉज में ये प्रोविज़न बांटा हुआ है, ये प्रोविज़न जो है इसके बेसिस पे हम जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनको तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला, जो स्टेट के द्वारा टोटली ओन्ड और मैनेज्ड है, यानी पूरी तरह से सरकारी। दूसरा, जो सरकार से रिकॉग्नाइज्ड है या कुछ पैसा ले रहे हैं, यानी रिकॉग्नाइज्ड या एडेड। और तीसरा, सरकार का ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन है लेकिन वो स्टैब्लिश हुए थे किसी रिलीजियस ट्रस्ट के अंदर बेसिस पे। तो उन तीनों एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में रिलीजियस इंस्ट्रक्शन या वर्शिप का क्या कंडीशन है वो समझना है। जैसे पहला क्लॉज कहता है कोई भी धार्मिक इंस्ट्रक्शन अलाउड नहीं होगा वैसे इंस्टीट्यूशन में जो पूरी तरह से स्टेट फंड के द्वारा मेंटेन्ड है, यानी कि पहला कैटेगरी सरकार के द्वारा जो टोटली सरकारी इंस्टीट्यूशन है वहां पे किसी तरह का रिलीजियस इंस्ट्रक्शन अलाउड नहीं है। दूसरा जो कैटेगरी है रिकॉग्नाइज और एडेड, उसके लिए थर्ड क्लॉज कहता है कि अगर कोई भी इस तरह के इंस्टीट्यूशन है जो सरकार से या तो पैसा ले रहे हैं या रिकॉग्नाइज्ड है, वहां रिलीजियस इंस्ट्रक्शन अलाउ होगा, लेकिन बिना कंसेंट के it could not be made compulsory, that means it will be voluntary. ये क्या रहेगा? वॉलंटरी रहेगा। ये बिना परमिशन के, कंसेंट के, अगर आप 18 प्लस से ज़्यादा हैं तो खुद का कंसेंट, 18 से कम के माइनर हैं तो आपको गार्जियन का कंसेंट अगर नहीं है तो आपको ज़बरदस्ती अटेंड करने के लिए नहीं बोला जा सकता, ठीक है। और तीसरा कैटेगरी जो कि किसी रिलीजियस ट्रस्ट के अंदर बना है वहां पे अलाउड भी होगा और आपको फोर्सफुली अटेंड करने के लिए भी बोला जा सकता है, ठीक है। तो इन तीन कैटेगरी में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को बांटा गया। पूरी तरह से सरकारी अलाउड नहीं है, सरकार से रिकॉग्नाइज्ड है या पैसा ले रहा है कुछ तो अलाउड है बट फोर्स नहीं कर सकते बिना कंसेंट के। और तीसरा, अगर टोटली रिलीजन के बेसिस पे बना हो, जैसे जामिया हो गया, अगर आप देखेंगे माइनॉरिटी जो भी इंस्टीट्यूशन है उन जगहों पे अलाउड भी और आपको फोर्स भी किया जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक डिस्कशन हुआ था सुप्रीम कोर्ट में with respect to the life lessons of Buddha, Mahavir, Guru Nanak. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि these are not life lesson, ये क्या नहीं है, ये आपको रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं है। ये Article 28 का वायलेशन क्यों नहीं है? क्योंकि ये रिलीजियस इंस्ट्रक्शन का पार्ट नहीं है। जब आप इनके बारे में पढ़ते हो ये एक लाइफ लेसन के रूप में, तो उस समय ये धर्म का फॉर्म लिया ही नहीं था। जब आप गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ते हैं तो बुद्धिज्म एज अ कॉन्सेप्ट नहीं आया था। तो इसीलिए ये लाइफ लेसन है जो एक इंसान के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है, ये Article 28 का वायलेशन नहीं है, ठीक है। तो ये Article 28 था। अब हम लोग अगले दिन फिर अगले Article के साथ जुड़ेंगे। Thank you so much.